Welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। बीटीसी की हाल्विंग की एक हिस्ट्री रही है कि जब भी बीटीसी की हाल्विंग आती है उस टाइम बीटीसी का जो प्राइस है वो 4 टाइम, 5 टाइम, 6 टाइम से ज़्यादा का रिटर्न देता है और बीटीसी की प्राइस कई टाइम्स बढ़ जाती है। 2020 की अगर हम बुल रन की बात करें और हाल्विंग से पहले की बात करें तो बीटीसी का प्राइस 3000 डॉलर पर बीटीसी चल रहा था। 6000 से 3000 के आसपास की रेंज थी। अचानक से मार्केट फिर भी 10000 डॉलर तक आता है और यहीं से बुल रन की शुरुआत कह सकते हैं। हालांकि कुछ लोग 3000 डॉलर पर ही बुल रन की शुरुआत कह देते हैं और यहीं से मार्केट बढ़ना चालू होता है मार्च से ही और देखते ही देखते 74,000 डॉलर पर बीटीसी हो जाता है। यहाँ पर मोटा माटी हम माने तो लगभग 1.5 से 2000 परसेंट का रिटर्न बीटीसी निकाल के देता है उस अकेले बुल रन में। यहाँ पर जब जब बुल रन आता है उस टाइम तक जितने भी अल्ट कॉइन हैं वो सभी पंप करते हैं और बीटीसी से कई टाइम ज़्यादा पंप करते हैं। जैसे हाल ही की बुल रन में या हाल्विंग की बात करें 21 में तो शिबा और डोज ने लाखों परसेंट का रिटर्न दिया। यहाँ पर हम इसी बेस पर एक कैलकुलेशन लेकर आए हैं जिसके बेस पर हम बताएंगे कि बीटीसी की हाल्विंग के बाद जो बुल रन के एक्सपेक्टेशन बन रहे हैं उसके बाद क्या शिबा 1 रुपीस को अचीव कर सकता है, क्योंकि वर्तमान में अगर आप देखें तो ये प्राइस चल रही है शिबा की डॉलर में। इंडियन रुपीस 1 रुपया की बात करें तो ये बड़ा टारगेट नहीं लगता है शिबा के आगे। हालांकि कुछ लोग अभी भी कहेंगे कि बहुत बड़ा टारगेट है, लेकिन शिबा की इस बुल रन में मेरे पॉइंट व्यू से 1 रुपया चले जाए ना तो कोई अतिशयोक्ति वाली बात नहीं है और 1 रुपया एक छोटा टारगेट है। देखिए, अगर लास्ट टाइम हम बात करें शिबा की तो ओवरऑल अगर हम देखें तो शिबा ने 20 लाख परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है अभी तक ऑल टाइम। ठीक है, अगर हम इसका मोटा माटी माने मात्र 1 लाख परसेंट भी अगर बीटीसी पंप होता है तो थोड़ा सा एक कैलकुलेशन समझिए कि इस करंट प्राइस के बाद अगर बीटीसी में 1 लाख परसेंट पंप आ जाता है तो हम मानते हैं 1 लाख परसेंट का पंप और डिवाइड 100, यानी कि 0.02 सेंट तक जो है बीटीसी की प्राइस, शिबा की प्राइस पहुंच जाएगी। अब इसको अगर हम इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें तो मेरे हिसाब से एक मिनट, डॉलर टू आईएनआर, ठीक है, तो लगभग सिक्सटी सेवन इंडियन रुपीज़ बनता है, यानी कि डेढ़ रुपये से भी ज़्यादा का प्राइस एक लाख परसेंट के रिटर्न पर मिल जाता है शिबा का। अब हम मान सकते हैं कि अगर एक लाख परसेंट का पंप नहीं होता है शिबा में, अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार परसेंट का भी पंप हो जाता है, तब भी शिबा एक रुपये के जो पॉइंट है उसको अचीव कर लेगी। अब आप मुझे बताइए, जो 20 लाख परसेंट का रिटर्न दे सकती है उसके लिए एक लाख परसेंट का रिटर्न कोई बड़ी भारी बात नहीं है। एक लाख परसेंट का रिटर्न यानी कि दो एक जीरो तीन जीरो कम कर देना, और यही शिबा की सबसे बड़ी खास खास बात है। तीन जीरो डॉलर में जैसे ही कम होती है और ये दो तीन जीरो के बाद खसकता है, दो सेंट तक जैसे ही शिबा पहुंचता है, आप मान के चलिए कि शिबा ने वन रुपीज़ कर दिया। अब एक लाख परसेंट का रिटर्न, एक कैलकुलेशन अगर हम यहाँ पर फिर करते हैं कि सपोज़ आपने एक लाख परसेंट का रिटर्न लिया है यहाँ से और आपने सपोज़ दस हज़ार रुपये यहाँ पर इन्वेस्ट करे हैं, हम एक लाख परसेंट का रिटर्न इसमें जोड़ते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, तो हमारा जो बैलेंस है वो कितना बनेगा। देखिए दस हज़ार रुपये सीधे आपके हो जाएंगे एक करोड़ रुपए। सही कैलकुलेशन किया है मैंने, एक करोड़ रुपए में कन्वर्ट हो जाएगा दस हज़ार रुपये आपके, अगर एक लाख परसेंट का रिटर्न इसने दे दिया तो। अब आप सोच सकते हैं कि कितनी बड़ी बात है, दस हज़ार रुपये। अगर किसी ने यहाँ पर एक हज़ार रुपये भी लगा दिए तो भी वो दस लाख में तो बदल ही जाएंगे, क्योंकि एक हज़ार रुपये मतलब एक जीरो कम, मतलब एक जीरो कम मतलब पाँच जीरो, दस लाख रुपये उसके बन जाएंगे। और दस हज़ार रुपये जिसने शिबा में लगा दिए वो एक करोड़ रुपये। और ये पोटेंशियल शिबा अचीव कर सकती है। और I think मैं तो ये कहता हूँ कि शिबा के साथ साथ फ्लोकी, बोंक, पेप, डोज ये भी लेके पटक लो यार। अगर ओवरऑल क्रिप्टो मार्केट में एक तरीके से हम माने मीम टोकन में ही चार पांच मीम टोकन है, वो सभी में मिला के दस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, तो मोटा माटी अस्सी नब्बे परसेंट, अस्सी नब्बे हज़ार परसेंट तो रिटर्न कोई सी कोइन तो घट बढ़ करके देगी एवरेज। और ये एवरेज भी अगर हमारा निकल गया ना तो इस बुल रन में हमारे वारे न्यारे हो जाएंगे। तो यही अगर इस पॉइंट व्यू से आप चलते हैं तो Shiba Inu उस लेवल को अचीव कर सक, Shiba Inu उस टाइप का रिटर्न देने का पोटेंशियल रखता है और आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो इतना होने की भी यहाँ पर पॉसिबिलिटी है। अब यहाँ पर सबसे बड़ा जो सवाल है वो है डर और लालच का। डर नहीं, होल्ड इज़ गोल्ड के साथ आगे बढ़े, और लालच नहीं कि यार इतना परसेंट रिटर्न से पहले ही एग्जिट ले लेते हैं। ये भी एक बड़ी खास बात है, क्योंकि उससे पहले एग्जिट लेना यानी कि उस बुल रन में फ़ायदा ही नहीं उठाना। तो लालच को कंट्रोल करके आगे की तरफ बढ़ना है, तभी जाके Shiba Inu से वो एक्सपेक्टेशन हम कर सकते हैं, वो रिटर्न पा सकते हैं जिसकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं।
और यही कारण है कि Shiba Inu यहाँ से बड़े पंप की तरफ जाएगा और बड़े रिटर्न देगा। अच्छा, यहाँ पर क्या हाल्विंग का, सॉरी ये बुल सॉरी यार बर्निंग की ज़रूरत पड़ेगी? तो यहाँ पर अगर मैं कहूँ तो बर्निंग इतने बड़े स्तर पर नहीं भी होती है तो भी मेरे हिसाब से एक रुपया तो शिबा पहुँचा सकता है। एक लाख परसेंट का रिटर्न तो शिबा में बनता है यार। इतना बड़ा कॉइन है कि एक लाख परसेंट का रिटर्न नहीं दे सकता? बिल्कुल दे सकता है। फ्लोकी जैसा कॉइन जो चार हज़ार आठ हज़ार परसेंट अभी रिटर्न दिया है, उसको अगर हम एक दो लाख परसेंट का रिटर्न उससे एक्सपेक्टेशन रखते हैं तो वो तो पूरा कर सकता है। पेप और आपका देखो तो फ्लोकी है ना, तो ये भी एक अच्छे कॉइन है। तो एवरेज भी अगर हम निकालें तब भी मीम टोकन बाजी मार जाएंगे, और अगर नहीं भी तो Shiba Inu से एक्सपेक्टेशन बढ़ जाते हैं और Shiba Inu सभी से किंग की भूमिका निभा सकता है और ये सभी रिकॉर्ड तोड़ सकता है। तो बर्निंग बड़ा है और दूसरे हाल्विंग, क्योंकि हाल्विंग में btc हमेशा से ही बड़ा है और इस हाल्विंग में भी btc बढ़ेगा और btc से वही उम्मीद है। और सभी इन्वेस्टर एक तरीके से बाइंग पोजीशन में आएंगे और बाइंग पोजीशन के साथ यहाँ पर बड़े पंप लेंगे। हालांकि 2021 में एक चीज़ आपने गौर करी होगी कि मार्केट एक बार बढ़ा था, उसके बाद गिर गया था और हाफ जाने के बाद फिर वापस बुल रन आया था उसमें, और फर्स्ट रिकॉर्ड तोड़ के उससे ऊपर निकला था btc का। और शिबा का तो एक तरीके से रिकॉर्ड ही रिकॉर्ड बनता रहा था उस टाइम, नीचे आने का कोई सवाल ही नहीं। या ज़रूर उसने थोड़ा सा करेक्शन लिया था, लेकिन फिर से बड़ा पंप आया था। हालांकि नया टोकन था उस टाइम, कुछ भी नहीं कहा जा सकता था। एक बड़ी ग्रीन लाइन, ग्रीन कैंडल यहाँ पर बनी थी, इतनी बड़ी बनी थी जिसको नापना ही आम संभव नहीं है। तो वही एक्सपेक्टेशन फिर से हम रख सकते हैं और इस बुल रन में वही पॉसिबल है। इस बुल रन में सबसे ख़ास बात यह रहेगी कि यहाँ पर नए यूज़र ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ आएंगे और आ, सोशल मीडिया पर जो कॉइन एक्टिव है उसमें ज़्यादा ट्रेडिंग दिखाएंगे, इंटरेस्ट दिखाएंगे और Shiba Inu उसमें बाजी मार जाती है, क्योंकि सोशल मीडिया में जिस टाइप से एक्टिवनेस या सोशल मीडिया पर जिस टाइप से Shiba Inu <clears throat> की फैंस फॉलोइंग है, वो एक बड़ा कहीं ना कहीं फैक्टर साबित होगी कि शिबा में नए इन्वेस्टर ज़्यादा आकर्षित हो सकते हैं और Shiba Inu को उस नेक्स्ट लेवल तक ले जा सकते हैं। ऐसा होता है तो Shiba Inu जल्द ही एक रुपये का जो टारगेट है उसको अचीव कर सकती है, और वो भी अचीव कर लिया तो भी यार हम मान के चल सकते हैं कि बड़े यहाँ पर हमारे पास जो पोर्टफोलियो रहेगा, बड़ा बैलेंस रहेगा और हम जो एक्सपेक्ट कर रहे थे क्रिप्टो मार्केट से वो टारगेट हम अचीव कर लेंगे।
तो मोटा माटी माने तो ये बुल रन चार साल के बाद आया है और कम से कम एक करोड़ का टारगेट हम लेके चल सकते हैं, जो अन्य कॉइन मिला के एक पोर्टफोलियो हमारा मिला के पहुंचा दे हमें कैसे भी। तो तैयारी करके रखो, इस बुल रन में पूरे पूरा फ़ायदा उठाओ। और यही एक्सपेक्ट है कि btc जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा बर्निंग भी करें और बर्निंग के साथ साथ Shiba Inu को एक रुपये तक लेके जाएं। आई होप वीडियो एंजॉय किया होगा। मिलते हैं नए वीडियो में। नमस्कार।